नमस्कार, रागिरी में आपका स्वागत है किसी भी कलाकार के लिए जब लोग ये कहने लगें कि वो जितनी पारंगत शास्त्रिय संगीत में हैं उतनी ही पारंगत हैं उप शास्त्रिय गायन में यानि चैती, कजरी और ठुमरी जैसी कलाओं में ऐसी एक कलाकार है सावनी शिंडे और रागिरी के मन्च से इस वक जुडने जा रही है सावनी शिंडे खुद तो हम स्वागत करते हैं सावनी आपका रागिरी के इस मन्च पर नमस्ते, रागिनी के माध्यम से आप से और श्रोताओं के साथ बातचीत करते हुए बहुत आनन्द मिल रहा है सावनी ये जो मैंने आपके परिचे में एक कॉंप्लिमेंट वाली बात कही ये इतना आसान नहीं होता लेकिन आपका जो संगीत का सफर है वो तो 6 साल की उम्र से शुरू हो गया था यानि एक लंबा सफर भी है इस कॉंप्लिमेंट को पाने के पीछे जी बिलकुल एक लंबा सफर तो है ही क्योंकि मैं बहुत खुशनसीब समझती हूँ खुद को कि मैं एक संगीत में घराने में मेरा जन्म हुआ वही मैं पली बड़ी हूँ मेरी दादी कुसुम शेंडे की राना घराने की जेश्ट गाई का रह चुकी है और उन्होंने भी शोभा गुर्टू जी से उपशास्त्रे संगीत की तालीम ली है और संगीत नाटक जो एक दौर था उस जमाने में महाराश्ट्र में तो बहुत ही प्रसिद्ध था वो दौर तो उस दौर की बहुत एक मशूर अभिनेत्री गाई का रह चुकी है मेरी दादी और हिरा भाई बड़ो देकर सरस्वति भाई जी से किराना घराने की तालीम ले चुकी है तो जाहिर सी बात है कि वही सिलसिला उन्होंने मेरे साथ भी कायम रखा मुझे सिखा के गाना सिखा के और मेरी जो भी उनसे में ले सकती थी तो उस हिसाब से में लेती रही जितनी मेरी आकलन शक्ती है उससे मैं लेती गई दादी से और जो सीखने का वैसे सिलसिला है तो वो तो आखरी साथ तक मेरी चालू रहेगा क्योंकि मुझे लगता है कि साधक की जो अवस्था है न वो हमेशा बरकरार होनी चाहिए ऐसा नहीं कि मैंने शिक्षा ले ली वो तो शिक्षा जो पाई है उस पे काम चालू है उसी सिलसिले में मैं अपने शिश्यों को सिखाती रही हूँ सिखा रही हूँ अभी तक और ऐसे ही चालू रहेगा यह सिलसिला तो सिखना सिखाना यह तो चालू रहेगा और और एक बात जो बहुत अच्छी है खुशनसीब समझती हूँ मैं खुद को कि मेरे पिता जी डॉक्टर संजीव शेंडे यह उपशास्त्रे संगीत सिखाते हैं सबको और घर में ही मुझे उसका जो है अच्छा ट्रडिशन दोनों काम लाप मेरे शिक्षा में रहा है शुरू से बच्पन से और आपके पिता डॉक्टर संजीव शेंडे तो खुद शोभा गुर्टू जी के शिश्य रहे तो परिवार में पिता के तौर पर एक ऐसे कलाकार का मिलना कितना भागिशाली समझती है आप अपने आपको बहुत बहुत भागिशाली समझती हूँ खुद को क्योंकि सबको ये भागय प्राप नहीं होता कि दो-दो गुरू आपके घर पे ही है जब मैं गुन-गुनाती भी हूँ ना और कही मेरा चुक जाता है कही गलत हो जाती हूँ तो बिलकुल कही से भी आवाज आती है सामनी ये क्या कर रही हूँ तुम बैटा गुन-गुनाना भी है तो सही तरीके से गाओ और इसलिए मुझे लगता है कि जो ठुम्री दाद्रा और शास्त्री संगीत में जो फरक होना चाहिए जो दिखाई देना चाहिए, सुनाई देना चाहिए आपकी गाने में तो वो मैंने सीखा मेरे पिता जी से डॉक्टर संजीव चेंडे और मेरी दादी कुसम चेंडे जी से तो वो मुझे लगता है कि अच्छी तरस से तालीम मैंने ली है मेरे पिता जी से इसलिए ठुमरी में क्या नहीं करना है या फिर क्या करना है ये मुझे अच्छी तरस से बताया गया है और वैसे ही शास्त्री संगीत की बात है उसमें क्या डिसिप्लिन मेंटेन करनी है जिसके कारण आप बहते बहते उपशास्त्री संगीत तक ना पहुँझाए इसलिए वो वाटर टाइट कमपार्टमेंट्स तो है नी आपको ही दिमाग लगा के एक बैलन्स रखके सोचना ह क्या करना है क्या नहीं करना है कौन सा गान प्रकार में गा रही उस उस हिसाब से उसको न्याय देना चाहिए तो ये बाते मुझे घर में ही पता चली इसलिए भटकी नहीं गई सावनी बातचीत के सिल्चिले को शुरूख मतलब और आगे बढ़ाएं इसके पहले आपसे गुजारिश करेंगे कि कोई भजन, कोई गणेश बंदना जो आप हमें सुनाना चाहें जी जरूर एक मीरा भजन है, बहुत ही सुन्दर है, लिखा हुआ तो उससे प्रेरित होके मुझे उसकी एक ट्यून मैंने बनाई है, तो ये मीरा भजन इसकी स्वर रचना मेरी है कोई कही औरे प्रभु आवन की कोई कही औरे प्रभु आवन की कोई कही औरे प्रभु आवन की आवन की मन भावन की कोई कही औरे प्रभु आवन की कोई कही औरे प्रभु आवन की सामनी मैंने आपके बारे में पढ़ा कि आपकी जो पहली स्टेज परफॉर्मेंस थी वो दस साल की उमर में थी और जब मैं सोचता हूं तो मुझे कई बार लगता है कि दस साल की उमर में तो बच्चों की जो शैतानिया होती है वो बहुत भारी होती है तो जिस उमर में बच्चे शैतानी करते थे उस उमर में करते हैं बलकि उस उमर में स्टेज पर बैट कर परंपरा कर तरीके से प्रस्तुती देना क्या कुछ या लाता है उस कालिक्रम से जी मैं दस साल की थी तब ये मेरा फर्स्ट प्रोग्राम कह सकते है मेरा हुआ पुणे में और मेरी दादी की 60th birthday थी और यहां पर एक ऐसा महल होता है कि 68th birthday बहुत धूमदाम से मनाया जाता है तो एक gift from home इसलिए मुझे बिठाया गया गाने को और सच बताओ एक कोई pressure नहीं था मन में अभी जब मैं सोचती हूँ पीछे जाकर तो मुझे लगता है pressure तो बिल्कुल नहीं था क्योंकि जो भी कुछ आता है सामने तो दादी बैठी थी पिता जी बैठे थे घर के लोग है और उनके सामने मुझे जो भी कुछ आता है वो गाना है बस यही दिमाग में था और ऐसे दिमाग में विचार लेके मैंने बागेश्री गाया और फिर उसके आगे जब मैं उत्री स्टेज से तो मुझे उस वक ध्याना है कि अरे सिर्फ गर के लोग नहीं तो इतना बड़ा hall था बहुत पंडित लोग है अफकोर्स मैं उनके आशिरवाद लेके ही बैठी थी लेकिन सब गा रही थी मैं दादी और पिताजी को देखकर तो बिलकुल प्रेशर नहीं था लेकिन जोक पर कुछ गाना है सिंसरिटी के साथ गाना है अच्छी तरह से गाना है और फिर मुझे दिमाग में आए कि इतने बड़े बड़े लोग पूरे के जो विद्वान लोग है पंडित लोग है सामने बैठे थे और उनके जो आशिरवाद मिले मुझे इस प्रोग्राम के जरीए वो बहुत महत्वपूर्ण है मेरी संगीत में यात्रा में क्योंकि इतने कम उम्र में आपको लोग बताते कि अर बहुत नसीब वाली समझती हूं मैं खुद को साबनी बातचीत को और आगे बढ़ाएं उससे पहले अपनी एक पसंदीदा रचना सुनना चाहूंगा आपसे जो बहुत बड़े-बड़े कलाकारों ने गाई है और निशित तोर पर आपको भी पसंद होगी बाबुल मुरा नई हर छूटो ही जाए बाबुल मुरा तो बहुत सारे लोग गाते ही हैं लेकिन मुझे जो बहुत पसंद है वो आज आपके लिए गानी है शोभाताय बुल्टी जी की बहुत सुन्दर अचना है संद कमानी की जो संद कबीर की बेटी माने जाती है मुष्र भेर भी किया रचना है संहा ही टासु मेव भी किरा आप्या बनिकर से भाता ऍ। संहा ही जो बकैस जाता आप्याय जाता है लेना लडीति मेना लडीति राम सेया मिकैस गए सावनी फिर आपको जब आपका जो परंपरागत संगीत सीखने का सिलसिला जब आगे बढ़ा तो आपको वीना सहाश्र बुद्धे जी से भी सीखने का स्वभागे मिलाए वो कैसा अनुभो रहा आपके लिए आपको एक बेहतर गायक बनाने के लिए एक बेहतर कलाकार बनाने के लिए जी मेरा बहुत बड़ा भाग्या है कि विना जी जैसी गुरू मुझे मिली और उनके बारे में क्या बताओ मुझे लगता है शब्द काफी नहीं उसके लिए और खास तोर पर ग्वालियर गायकी क्योंकि मेरी दादी ने मुझे किराना गायकी सिखाई थी लेकिन विना थे कि यहां मुझे तानों के विवित प्रकार फिर जो आकरमक राग है जो अलग किसम के राग है वो उनसे सीखा और जैसे अलापचारी में भी एक जैसे अभिज गान हो यह मैंने विणाताई से सीखा तराने की बात है तो तराने में उनकी पी एजडी थी तो विणाताई से बहुत ऐसे कुछ तराने मैंने सीखे मैं फिल कैसे आप उसको रंजग बनाएं कैसे आप लोगों तक पहुंचे अच्छी तरह से और आपका मन उसमें होना कैसे चाहिए वो मैंने विडाजी से सीखा और सबसे बड़ी बात क्या नहीं करना चाहिए जो आपको पसंद नहीं है लेकिन लोगों को सिर्फ पसंद है इ यह discipline में नहीं था उनके और यह मैं भी follow करती हूं कि जो आपको ethically अच्छा लगे जो आपके मन को सही लगे वही करना है जैसे fusion की बात है मैं तो बिल्कुल fusion नहीं करती क्योंकि मुझे वो अच्छा नहीं लगता जिस प्रकार का fusion आजकल लोगों को अच्छा लगता है वो म साथ बैठे हो तो कोई बात नहीं है जैसे मैंने beyond world project किया था उसमें मैंने fusion नहीं किया है लेकिन जो भी बंदिशे है मेरी तो अच्छी तरह से वो harmony based है राग based भी है harmony based भी है जो पाश्चात्य वाद्यों के साथ आती है तो ऐसे प्रयोग करने में बहुत अच्छा लगता ह लेकिन जो typical fusion है आज का जो पुराने बंदिशों को लेकर उसको तोड़ डालते है उसकी बहुत विटम बना होती है तो ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है एथिक्स मैंने विणाजी से सीखे है सावनी हमने आपके परिचे में कहा जो कि उप शास्त्रिय गायन से जो आपका रिष्टा है और जिस तरीके से आप जिस खुपसूरती से आप इन कलाओं को भी पेश करती है तो कुछ छोटी-छोटी चीजें कोई ठुमरी, कोई कजरी, कोई चैती, कोई दागरा जो दो-द मन में बसी है शाम सुरतिया मन में बसी है शाम सुरतिया नील गगन जैसे मूरतिया मन में बसी है मेरे पिता जी की रचना है बहुत सुन्दर है और वैसे भी माहौल इतना बढ़िया है खुछनुमा है तो उसी को मन में रखते हुए आपके सामने एक यह रचना है रितु सावन परत पुहार रितु सावन परत पुहार रितु सावन परत पुहार संग साजन आई बहार रितु सावन परत पुहार रितु सावन परत पुहार एक सावनी है जो मेरे पिता जी की रचना है सावनी अब मेरी रिक्वेस्ट उस बंदिश की है जो मुझे बहुत पसंद है आपकी गाई हुई राग मारु विहाग जाओ सजना मैं नहीं वोलू मुझे बहुत आनंद है यह आपकी परमाईश पूरी करने में यह मेरी स्वराचित बंदिश है राग मारु विहाग की सागम पागम गरि सागम पनी सागम पदमप मता सारि निसा घर वनिसा घर इसा निमा अमा घर सा निसा घर मती जाओ सचना मैं नहीं बोलू जाओ सचना मैं नहीं बोलू बैया तुमोरी छोड़ छोड़ जाओ सचना मैं नहीं बोलू जाओ सचना मेना ही बोलू बैया तुमोरे छोड़ छोड़ जाओ सेजन आजाओ सेजन सामनी अपने मराठी फिल्मों में बहुत गाया है तो एक तो प्लेबैक सिंगिंग जो है फिल्मों की उस पर आप किस तरीके से उसको किस नजरिये से देखती है और उस करियर के उस आयाम पर अगर बात की जाए तो उसको अभी और एक्स्प्लोर करने का कितना इरादा है अभ लेबैक सिंगिंग तो बिल्कुल अलग फिल्ड है और मेरा फिल्ड तो बिल्कुल क्लासिकल संगीत है शास्त्रिय संगीत हिंदुस्तानी क्लासिकल संगीत तो मुझे लगता है कि हर एक कलाकार को अपना दाइरा समझ के उस दाइरे में रहना चाहिए क्योंकि अगर आप तो चलते-चलते मुझे जो भी कुछ opportunities मिली फिल्म संगीत की तो जो मेरे हिसाब से मुझे अच्छा लगा कि मेरे गाने से उसका कुछ ना आता है, तालुक है तो उसी को मैं accept करते गई, वही offers मैंने accept किये और उसी मैं मैंने गाया और उसके लिए मुझे state award भी मिला सिकता होती आपकी, एक बैठक होती है, जो मेरी शास्त्रे संगीत की है, उसमें अफकोस भक्ती संगीत भी है लेकिन मैं तो बहुत बड़ी fan हूँ फिल्म संगीत की, लेकिन career wise अगर मैंने चुना है तो वो शास्त्री संगीत को ही चुना है, इसलिए मेरी मैफिलो में शास्त्री संगीत, उपशास्त्री संगीत और भजन ये आपको सुनाई देंगे लेकिन फिल्म संगीत नहीं सुनाई देगा, क्योंकि वो अलग एक field है, उसके लिए अलग सोच है, उसके लिए voice production भी different होना चाहिए और मैं ऐसी नहीं हूँ, मेरे गुरू ने भी मुझे ऐसा नहीं बढ़ा किया है, कि आप सब कुछ करो you know, do everything, ऐसा नहीं है, आप जानो आपका आत्मा कहां है, आप कहां खो जाते हो बिल्कुल तो वैसे भी मैं लता जी, आश्या जी, रफी जी, किशोरदा की बहुत बड़ी fan हूँ, वो गाने जरूर मैं घर पे गुन गुनाती हूँ, उसका अभ्यास भी करती हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि ये feels इतने different होके भी एक दुसरे से मिले हैं, हमें film संगीत से भी बहुत कुछ सेखने को मिलता है, और उसका aesthetic sense जो है, वो मैं अपने शास्त्री संगीत में भी इस्तमाल करती हूँ तो मुझे लगता है स्वर जैसे शाश्वत है, तो वो स्वर अगर बहुत सूरीला, बहुत सुन्दर है, तो किसी भी गान प्रकार में आपके दिल को छूके ही जाएगा, लेकिन अगर career की बात करें, तो मैं सिर्फ और सिर्फ शास्त्री संगीत गाई का ही हूँ, और चलते तो हाँ मैं हूँ, सावनी आपको 2018 का जो बिस्मिल्ला खान युवा पुरसकार है उससे नावाजा गया, तो मेरा प्रशन यह है कि जब इस तरह के पुरसकार मिलते हैं, तो इससे क्या दिशा मिलती है, क्या ये लगता है कि हाँ जो समरपड है या जो साधना चल रही है और मैं खुद को पुनश बहुत खुशनसीब समझती हूँ, कि हर पड़ाव पे मेरी साधना के हर पड़ाव पे मुझे पुरसकार प्राप्त हुए, चाहे वो पंडित जसराज गौरण पुरसकार हो, या माडिक वर्मा मेमुरियल अवाड हो, या विश्व संगीत रतन हो, और खास करके संगीत नाटक अकाड़मी का उस्ताद बिसमिल्ला खाय हुआ पुरसकार, तो बहुत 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 ये मेरी गुरोजुनों की कृपा है, मेरे माता पिता की कृपा है, कि मुझे इन पुरसकारों से सम्मानित किया गया, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये शा आदा बढ़ गई, मेरे जिम्मेदारी बढ़ गई, तो इससे आगे बढ़ने की एक निश्चित स्वरूप से आपको दिशा मिल जाती है, लेकिन पुरसकार मिले, उसका शुक्रिया आदा करना चाहिए, और फिर आगे चलते रहना चाहिए, ये मेरी मानसिक्ता है, ऐसा नह उल्टा मुझे लगता है कि पुरसकार से आपको आगे बढ़ने की प्रेणा मिलती है, सही दिशा पर जा रहे हो, इसका एक, you know, it gives you a confidence in yourself, और आपकी संगीत साधना है, वो चलती ही रहनी चाहिए, और पुरसकार मिलने है, तो मिलते जाएंगे, गुरु जनो का ये सबसे एहम बात है, सावनी जैसा अभी आपने पिछले जवाब में बताया कि शास्त्रिय संगीत के प्रती जो आपका समरपण है, उसकी वज़़े से आप मन्च से फिल्मी गाने नहीं गाती है, लेकिन फिल्मी गाने गुनगुनाती है, फिल्मी गायकों को आप एडमा गुनाती जरूर हूँ, लेकिन मैं आम तोर पर ऐसे नहीं गाती, और ये इंटर्व्यू जो कि शास्त्री संगीत से जुड़ा हुआ है, तो कई बार ऐसा हुआ है कि सिर्फ शास्त्री रचना करते करते, कई बार ऐसा होता है कि एक बहुत सुन्दर सी ललित रचना भी आप को सूज जाती है और दिमाग में आती है, तो ऐसे माध्यम से मैं वो गाना चाहती हूँ, कि ये मैं मेरी महफिलों में नहीं गाती, तो एक रचना है जो रिलीज होगी अभी साबरिया, हो साबरिया, तेरे बिना लगिना, मुराजिया साबरिया ये मैंने खुद बनाई है और आपको जानकर बहुत अश्चिर्य होगा, कि ये सिर्फ पियानो और गिटार पर है, इसके पीछे तानपुरा नहीं है, तबला नहीं है, लेकिन इस सुन्दर पियानो और गिटार से सजी हुई रचना है और जल्द ही आप सब लोगों के खिद्मत होगी साबड़ी आपने हमारे लिए वक्त निकाला, आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आपको धेर सारी शुप कामना है, आपका संगीत सफर यूही चलता रहे, आपके संगीत की खुश्बू यूही पहलती रहे, यूही महकाती रहे, दुनिया को और संगीत के प्रेमियों को हमारे प्रेम सुपष को महां छी हमा हरे, रहे ul ya भेंको धता हम झालबा आपको ओिक सारी water खूही था है, आपके सारी खुनियूप के प्रेमेश के रहे, युबूनिया कि झाल आपको ङूही रहे, आपका रहे, दूपश्के सक् neighbourhood हू़ूु सहारे हो है, आपको गूही हमा